Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. Uttar Pradesh लोक सेवा आयोग की pcs 2024 की जो वैकेंसी है वो आई हुई थी और हर साल ये जो वैकेंसी है वो आती है और निश्चित तौर पर आप जो कड़ी मेहनत है वो करके इसमें सफलता पाने का जो प्रयास है वो लगातार करते रहते हैं, क्योंकि हर वर्ष ये जो है दौर आता ही आता है, है ना। तो बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो इस कंपटीशन भरी ज़िंदगी में पहली बार प्रवेश करते हैं। कुछ होते हैं दो साल तीन साल के एक्सपीरियंस हो जाता है उन्हें, कुछ पाँच छः साल सात साल, क्योंकि देखिए वैकेंसी तो लिमिटेड ही है कि वैकेंसी कभी चार सौ आनी, कभी पाँच सौ, कभी तीन सौ, कभी दो सौ, ये घटती बढ़ती रहती है। लेकिन बच्चे क्या है, बच्चे तो लगातार बढ़ेंगे ही। कुछ बच्चे होंगे हो सकता है ओवर एज हो जाएं, कुछ अपना हौसला खो बैठते होंगे या कुछ की कुछ अलग मजबूरियां होती होंगी, लेकिन जो नए बच्चे हैं वो हर साल बढ़ते हैं, तो कंपटीशन भी उसी अनुसार उसी अनुपात में बढ़ता रहता है। तो अब आपको पता है कि आपका जो ये एग्ज़ाम है, जिसके लिए आप ये कह सकते हैं कि पिछले एक साल से दिन रात एक कर रहे थे, मेहनत करने में लगे हुए थे, और अब वो घड़ी आ चुकी है जब आपने जो इतने दिनों से जो संघर्ष कर रहे थे, तो बस एक जो झटका है वो आपको और मारना है और उसके बाद आप दहलीज के उस पार होगे जहां आप सबको पीछे छोड़ के आगे निकल चुके होंगे, और वो परीक्षा आपकी बस पंद्रह दिनों के बाद आपकी होने ही वाली है। यानी कि कह सकते हैं कि बस आपके पास आधे महीने का भी समय नहीं बचा है। कहने के लिए आधा महीना है, लेकिन कब ये दिन गुजर जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। और हर टाइम आप यही सोचेंगे कि काश मेरे पास थोड़ा और समय होता है। और ये केवल आपकी समस्या नहीं है, ये हर एक विद्यार्थी को यही लगता है कि काश मेरे पास थोड़ा और समय होता। जिसके पास एक हफ्ता होगा उसे लगेगा मेरे पास दस दिन होता तो मैं कुछ कर लेता, जिसके पास दस दिन होंगे उसे लगेगा मेरे पास पंद्रह दिन होते तो मैं बहुत कुछ कर लेता, जिसके पास पंद्रह दिन होंगे उसे लगता है एक महीना होता तो मैं बहुत कुछ कर लेता। लेकिन उन सब बातों में अब कुछ नहीं रखा है। आपकी सत्रह तारीख को pcs की परीक्षा है, तो अब तक आपने जितना भी जो भी जैसे भी किया है बस उसका रिवीजन करिए, ये सारी चीज़ें करिए और देखिए कि कैसे उसमें आपको करना है। तो आखिर के जो ये पंद्रह दिन हैं इसमें आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है, ये चीज़ें बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती हैं। जैसा कि आप क्रिकेट में देखते हैं कि लास्ट जो ओवर है वो आपको मैच हरा भी सकता है, आपको मैच जिता भी सकता है। आपने पूरे मैच में कैसा प्रदर्शन किया है वो तो आपकी उसमें फ़र्क डालता ही डालता है, लेकिन लास्ट ओवर जो है वो निर्णायक साबित होता है। पता चला आपको सिर्फ और सिर्फ दो रन या तीन रन चाहिए थे और आप वही नहीं बना पाए, आउट हो गए। और हो सकता है आपको एक ओवर में चौबीस और तेईस और बाईस रन चाहिए हों और आप 2016 के वर्ल्ड कप की तरह के तरह से कार्लोस ब्रैथवेट की जो बैटिंग थी, शुरुआती चार बॉल में ही चार छक्के मार के वर्ल्ड कप जीत लेते हैं। या तो उस तरह हो सकता है, या तो 2023 वाले वर्ल्ड कप में आप मैक्सवेल जैसी पारी खेलकर मैच को जिता सकते हैं, या यानी कि अपने आप को जिता जिता सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो पंद्रह दिनों में आपको क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, करंट कहाँ से पढ़ना है, किन विषयों पर ज़्यादा फोकस करना है, कैसे हम कट ऑफ को पार कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर बात करें कि आखिर के जो पंद्रह दिन हैं उसमें हम क्या करें और क्या ना करें, तो देखिए सबसे पहले अगर बात कर लें क्या ना करें, तो क्या ना करने में सबसे पहली जो चीज़ है वो ये है कि आपको एक तो अपना ध्यान का जो ध्यान है, मन है, उसको संतुलित बना के रखना है, संतुलन खोना नहीं है। ये नहीं सोचना है कि मैं ये पढ़ लूँ, मैं वो पढ़ लूँ, मैं ये कर लूँ, मैं वो कर लूँ, ये किताब पढ़ लूँ, वो किताब। अब वो समय सारा जा चुका है। अब ये आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। मन में आपके ख्याल आएगा कि मैं ये पढ़ लेता हूँ, वो पढ़ लेता हूँ, वो सारी चीज़ें अब आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। नया यानी कि नई किताबें और ये सारी चीज़ें बिल्कुल भी नहीं देखनी। हाँ, आपको थोड़ा बहुत कुछ टॉपिक वगैरह लग रहे हैं उनको आप देख सकते हैं। ऐसा नहीं कि नया नहीं पढ़ना है तो वो भी ना पढ़े, नहीं, नए टॉपिक अगर आपको कुछ लग रहे हैं उनको देख सकते हैं। नए पढ़ने का मतलब है नई किताबें, उनमें ना जाएं कि अब इसका पढ़ लें उसका पढ़ लें, क्योंकि पंद्रह दिन का ही समय है और कब गुजर जाएगा आप यकीन नहीं मानेंगे, पता नहीं चलेगा। तो आपको ये सारी चीज़ें तो पहली चीज़ करनी नहीं है, नया कुछ भी ऐसा किताबें किताबें खोज खाज के ढूंढ ढांढ के नहीं लानी है। आपको सिर्फ और सिर्फ आपके जो नोट्स वगैरह हैं उन पे फोकस करना है, जो आपने शॉर्ट्स नोट्स बनाए होंगे, ये सारी चीज़ें, क्योंकि ये बहुत ही क्रूशियल टाइम है, बहुत ही इंपॉर्टेंट समय है आपके लिए। पंद्रह दिन लास्ट समय बताया ही आपको कि कितना इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो सबसे पहले जो आपको करना है वो आपके जो शॉर्ट नोट्स होंगे उन्हें आपको बार-बार पढ़ना है, बार-बार रिवीजन करना है। जो आपने बनाए होंगे, हो सकता है किसी का क्लास किया हो या हो सकता है आपने किताबों से बनाए हो, जो भी किया हो आपने, आप लगातार छः महीने एक साल से पढ़ रहे हैं तो आपने कुछ ना कुछ तो अपने लिए संजो कर रखा ही होगा। तो आपको उनका जो है, जो शॉर्ट नोट्स हैं उनका बार-बार आपको रिवीजन करना है, एक बार दो बार, जितने बार आपको समय मिल जाए, जितना आप कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहली चीज़ ये है। दूसरा चीज़ है कि पी वाई क्यू जो है वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा लगाने हैं। ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना है, पी वाई क्यू पे आपको फोकस करना है, क्योंकि पी वाई क्यू ही है जो आपके माइंड को एकदम ये कर देता है कि पुराने क्वेश्चन जो है रिकॉल आप करते रहें। क्योंकि pcs का जो आपका एग्ज़ाम होता है, यानी कि यह कहें कि अगर यूपीपीएससी है तो साठ सत्तर परसेंट क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो पुराने ही होते हैं, नया बहुत कम आपको तीस परसेंट चालीस परसेंट या बीस परसेंट ही कहेंगे देखने को मिलेगा।
साठ सत्तर परसेंट पुराने क्वेश्चन ही होते हैं। तो आपके जो दस पंद्रह साल के पुराने क्वेश्चन हैं, आप वो सारे जो पी वाई क्यू हैं वो करते रहें। उससे आप जो है एक क्वेश्चन करने का वो सारी चीज़ें देखेंगे और पैटर्न भी आपको जो है समझ में आएगा कि pcs आखिर पूछता कैसे, ये सारी चीज़ें। तो आपको सिर्फ और सिर्फ ये पी वाई क्यू देखना है। इसके बाद अगर बात की जाए कि करंट अफेयर्स की, कि अब करंट अफेयर्स एक तो आप कर ही रहे होंगे निश्चित तौर पर, लेकिन अब अंतिम समय में कहाँ से करें, और एक ये सवाल रहता है कि अब कितना करें, कितने का रिवीजन करें, क्योंकि लास्ट समय है, कितना ही समय है, है ना। तो देखिए, अगर आप सितंबर से भी रिवीजन करना स्टार्ट कर देते हैं तो आप ये मान सकते हैं कि नब्बे परसेंट क्वेश्चन आप करंट अफेयर्स के सही कर ले जाएंगे अगर आप अच्छे से पढ़ते हैं। तो सितंबर से अगर आप करंट अफेयर्स रिवीजन करना स्टार्ट कर देते हैं, सितंबर से लेके अभी तक फरवरी तक का, तो आप नब्बे परसेंट क्वेश्चन कर लेंगे, ठीक। ये एक अच्छी बात है अगर आपके पास समय नहीं है। अगर आपके पास पर्याप्त समय है तो आप पिछला एक साल का भी देख सकते हैं और रिवाइज कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास समय नहीं है तो सितंबर से देख लीजिए, इसमें कोई वो नहीं है, ठीक है। अब बात करें कि किन विषयों पर हम ज़्यादा, ज़्यादा फोकस करें, किन विषयों से हमें ज़्यादा जो नंबर है वो आते हैं, कट ऑफ पार करने में आसानी हो सकती है। तो देखिए, अगर यहाँ पर हम सबसे पहले अगर बात करें, एक मिनट एक चीज़ का और देख लीजिए कि बात की थी कि क्या करंट अफेयर्स का एक ही सोर्स काफ़ी है या फिर हम और जो सोर्स हैं वो। तो देखिए, अगर अभी तक आप कहीं से भी कर रहे थे तो अच्छी बात है, उन्हीं को आप बार-बार उसी को रिवाइज़ करिए, अगर नोट्स हो या जो भी हो। वरना आप किसी भी कोचिंग का या जो ऐसा हो प्रतिष्ठित हो जो UP PCS से रिलेटेड आपका, अ, कंटेंट देता हो, उनका अगर आप जो सोर्स है अगर वो फॉलो करना चाहते हैं तो वो सारी चीज़ें कर लीजिए। उसके लिए मैं आपको स्पेशली यहाँ बताऊंगा नहीं कि इनका करिए या उनका करिए। आप pcs का परीक्षा दे रहे हैं तो आप इतने समझदार खुद ही हो चुके होंगे कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, ठीक है। तो सोर्स जो है एक ही लेना है, ऐसा नहीं कि दस जगह भटकना है, ठीक। तो ये बात ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब बात करें कि किन विषयों पे ज़्यादा फोकस करें कि हम कट ऑफ को पार कर सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ है, हम यहाँ पर बात करेंगे ऐसे सब्जेक्ट की जिनके क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो उनमें सबसे पहला जो नाम आता है वो हिस्ट्री का आता है। हिस्ट्री के आपके बाईस, तेईस, पच्चीस ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब आपको भी पता है घटते बढ़ते रहते हैं। तो इनमें भी सबसे ज़्यादा जो है मॉडर्न हिस्ट्री से, फिर मेडुअल से, फिर एंशिएंट से आपके पूछे जाते हैं। तो अगर आपके पास समय है और पर्याप्त समय है तो आप मॉडर्न और जो मेडुअल और वो एंशिएंट है तीनों को कर सकते हैं। अगर आपके पास समय नहीं है तो आप एंशिएंट को छोड़ भी सकते हैं, लेकिन आपको छोड़ना बिल्कुल भी नहीं। ये नहीं कि मैं बोल रहा हूँ छोड़ना है, ठीक है, छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है। जितना समय है आप शॉर्ट्स जो शॉर्ट नोट्स हैं उनसे करिए, जिसका टाइम नहीं मिल रहा है इतना ज़्यादा, शॉर्ट नोट्स देख लीजिए एक बार, है ना। पांच क्वेश्चन आएंगे तो हो सकता है आप तीन तो शॉर्ट नोट्स से कर ही लें, ठीक। तो पहला जो आपका सब्जेक्ट है वो हिस्ट्री का है। दूसरा अगर सब्जेक्ट की बात करें जाए तो वो है जियोग्राफी का।
इसमें भी आपके जो क्वेश्चन हैं वो आपके 25, 26, 27 क्वेश्चन के समथिंग जियोग्राफी से भी पूछ लेता है। तो ये जियोग्राफी भी आपको कवर करनी और उसमें इंडियन ज्योग्राफी, वर्ल्ड की ज्योग्राफी रहेगी, तो आप दोनों को देखिए और अच्छे से कवर करिए। ये आपको जो है ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कराने में आपकी जो हेल्प है वो करेंगे। इसके बाद अगर बात की जाए तीसरे सब्जेक्ट की, तो तीसरा सब्जेक्ट हो जाता है आपका यूपीजी के या यूपी स्पेशल कहें, तो इसका भी आपको खास ध्यान रखना है। इसके लिए आप किसी का यूट्यूब में जो कोई अच्छा आपको लगे या कोई अच्छी वो हो, प्रतिष्ठित कोचिंग हो या you PCS से रिलेटेड कंटेंट कंटेंट देता हो, उसका आप जो मैराथन क्लास वगैरह हो जिसमें दो तीन घंटे चार घंटे का हो, जिसमें पूरा यूपीजी के कवर किया हो, आप वो कर सकते हो। और उसको एक बार नहीं, एक बार से कुछ नहीं होगा, कम से कम दो या तीन बार आप देख सकते हैं, 1.5 की स्पीड में करके देख सकते हैं, जिससे कि आपकी सारी चीज़ें जो है यूपीजीके की क्लियर हो जाएंगी। और यूपीजीके में जो है लगभग कह सकते हैं कि 12 से 15 जो क्वेश्चन है वो आपके आते हैं और आसान क्वेश्चन रहते हैं, एक बार में ही आपके दिमाग में चढ़ जाएगा ऐसा है, ठीक है। और ज़्यादा इसका वो भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा सिलेबस हो या बहुत ज़्यादा चीज़ें हों इसमें, ऐसी चीज़ें हैं कि आसान आसानी से आप उन्हें दिमाग में रख सकते हैं। तो यूपीजी के या फिर आप परीक्षा वाणी की पतली वाली आती है वो ले सकते हैं यूपी स्पेशल के लिए। तो आप जो भी प्रेफर करें उनमें से देख सकते हैं, दोनों में से कोई भी एक चीज़ ले ले सकते हैं। अगर अब अगली बात की जाए कि इन तीन के बाद चौथा क्या करें, तो चौथे में जो बात है वो है इन्वायरमेंट और इकोलॉजी की। और देखा जाए तो ये एक प्रकार से ज्योग्राफी से जुड़ा हुआ जुड़ा हुआ ही है। तो आप इन्वायरमेंट और इकोलॉजी जो है और इकोलॉजी इन दोनों को लेके चल सकते हैं, ठीक है। तो इससे भी आपके 12-15 क्वेश्चन जो है आराम से हो जाएंगे। होने का मतलब है अगर आप अच्छे से पढ़ेंगे तो मिलेंगे उसमें, ठीक है। तो आप इन्वायरमेंट और इकोलॉजी को देख लें तो ये भी आपकी जो हेल्प है कट ऑफ के पार पहुंचाने में करेगा। और अगर लास्ट बात की जाए तो वो है साइंस का। तो लास्ट पोर्शन है आपका साइंस का। इसे भी आप अगर या तो ल्यूसेंट से देख लें या फिर आपके पास शॉर्ट नोट्स हैं, अगर आपने क्लास वगैरह नहीं किया है, पढ़ा नहीं है, तो कोई वन लाइनर टाइप की कोई बुक होगी आपके पास जैसे कि ल्यूसेंट, तो उससे कर सकते हैं आप। साइंस को आसानी से देख लेंगे तो साइंस के भी आपके पंद्रह के समथिंग क्वेश्चन जो है पूछता है पीसीएस में, तो आराम से आप दस बारह क्वेश्चन कर सकते हैं। तो ये तो यहाँ पे हमने बात की थी कि किन विषयों को पढ़ना है, कैसे पढ़ना है और किस पे फोकस रखना है, ठीक है। और मेन तो है आपका करंट अफेयर्स, जिसके आपके तीस से पैंतीस पैंतीस तो नहीं, लेकिन तीस समथिंग क्वेश्चन तो आ ही जाते हैं, ठीक है। तीस समथिंग क्वेश्चन आपके इससे आ ही जाते हैं। तो आप देखिए तीस आपके करंट के हो जाएंगे और पच्चीस मान लीजिए आपकी हिस्ट्री के हो गए और पच्चीस ज्योग्राफी के, तो ऐसे ही आप पचहत्तर के पार पहुंच गए। फिर बाकी और यूपी जी के हो गया आपका, साइंस हो गया, तो इनको देखेंगे तो आराम से आप जो कट ऑफ है वो क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। और इनके शॉर्ट नोट से ज़्यादा से ज़्यादा जो रिवीजन है वो आप कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें थी जिन पे आपको फोकस करना है। अब हम यहाँ पर बात करें आखिरी और अंतिम बात की, जिसका आपको ज़रूर जो ध्यान है वो रखना है, और अगर इसका ध्यान नहीं रखेंगे आप तो फिर गड़बड़ हो जाएंगी सारी चीज़ें। इतने दिन की जो मेहनत है उस पर पानी फिर सकता है। और ये अंतिम बात क्या है कि अगर आपको कट ऑफ पार करना है तो टेस्ट सीरीज़ जो है वो ज़रूर लगाइए, भले दिन में एक लगाइए, दो लगाइए, लेकिन जो आपके लास्ट के पंद्रह दिन बचे हुए हैं इनमें कम से कम नहीं तो आप बीस पच्चीस टेस्ट सीरीज़ जो है वो ज़रूर लगा लीजिए, जो कि बहुत ज़्यादा जो आपकी हेल्प है वो करेंगी। ये रामबाण है, समझ लीजिए। अगर ऊपर का कोई एक चीज़ छूट भी जा रहा है ना तो उसकी भरपाई आपका जो P Y Q sorry test series है ना वो कर देंगी। और किसी भी आ, ऐसी कोचिंग या प्रतिष्ठित संस्थान हो जो यूपी स्पेशल यानी कि UP PCS से रिलेटेड ही आपको कंटेंट प्रदान करता हो, उससे रिलेटेड ही पढ़ाई करवाता हो या जो भी चीज़ें हों, आप उसकी टेस्ट सीरीज़ अगर लेते हैं तो ज़्यादा बेहतर होगा, ना कि ऐसी किसी संस्थान की को-, कोई भी, आजकल तो देख ही रहे हैं ना कि कोई भी आ रहा है, कोई भी पढ़ा रहा है, तो उनकी ना लेके मैं आपको यही सलाह दूंगा कि कोई प्रतिष्ठित हो जो UP PCS से रिलेटेड ही आपका, अ, मटेरियल है जो देता हो या फिर ऐसी चीज़ें हों, तो उसको ध्यान में रख के आप उनकी टेस्ट सीरीज़ वगैरह है वो कर सकते हो, और जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये सारी चीज़ें थी जिनका आपको खास ध्यान रखना है इन पंद्रह दिनों के लिए, और अगर आपको कट ऑफ पार करनी है तो। तो चलिए बेस्ट ऑफ लक, लगे रहिए अच्छे से, और अगर आपकी कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से पूछ सकते हैं। Thank you.